अस्सलाम वालेकुम Students, मेरा नाम है अबरार चौहान। आज हम first year chemistry chapter number four के अंदर जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल फोर्सेस, और जो दूसरा टॉपिक इसके साथ हम कवर करेंगे वो होगा London dispersion forces. Dipole induced dipole forces हमारे इस सवाल का जवाब देती हैं कि नॉन पोलर कुछ मॉलिक्यूल्स डिसॉल्व हो जाते हैं पोलर मॉलिक्यूल्स के साथ या पोलर कंपाउंड्स के अंदर, और लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस इस बात का जवाब देती हैं कि आखिर क्या वजह है कि नोबल गैसेस लिक्विफाई हो जाती हैं, हालांकि वो तो नॉन पोलर हैं और उनमें डाइपोल बनना एक ज़रा मुश्किल काम है। तो इस सारी चीज़ को डिस्कस करेंगे हम इस लेक्चर के अंदर। तो चलते हैं लेक्चर की तरफ। Students, अब हम करने जा रहे हैं एक और intermolecular force जिसका नाम है डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल फोर्सेस। इसका नाम ही थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा आपको, लेकिन घबराइए नहीं। डाइपोल का मतलब तो आप समझ ही गए हैं कि a molecule having two oppositely charged ends, one should be the negative end, other should be the positive end. Induce का मतलब होता है आमादा करना, या अगर मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा अपने मुताबिक इसको ढाल लूं तो बनाना, to make, to agree on, ठीक है। डाइपोल इसका मतलब ये हो गया कि ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अंदर दो किस्म के मॉलिक्यूल हैं। एक तो हो गया डाइपोल मॉलिक्यूल जिसका एक हिस्सा नेगेटिव है और दूसरा हिस्सा क्या है, पॉजिटिव। और एक मॉलिक्यूल ऐसा होगा जिसमें डाइपोल बनाने पे जिसको आमादा किया गया होगा कि भाई डाइपोल बनाना है, आपने उसका डाइपोल इंट्रोड्यूस करवाना है, उसके अंदर, उसके अंदर इंड्यूस करवाना है। So if any molecule makes dipole under the influence of any other dipole molecule, it will be called induced dipole molecule. So सबसे पहले मैं ज़रा इसको इंड्यूस्ड डाइपोल को थोड़ा सा ए, लिख देता हूँ। Induced dipole molecule, it is a non-polar molecule, ये एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल होता है which becomes, जो बन जाता है अ डाइपोल, एक dipole under the influence of, किसी इन्फ्लुएंस में, in under the influence of a dipole और पोलर मॉलिक्यूल।
अब आप सोच रहे होंगे ये बनता कैसे है। देखें, बड़ी आसान सी बात है। ये है एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल, उसके सेंटर में न्यूक्लियस है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एक जैसी है हर तरफ, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है वो सिमेट्रिकल है, एक जैसा है, ठीक। और ये आ गया भाई हमारा डाइपोल मॉलिक्यूल, इसका एक एंड पॉजिटिव है, दूसरा एंड नेगेटिव है, से वाटर एच टू ओ, ठीक है। इससे मुराद है मेरी एच टू ओ और इससे मुराद है मेरी ओ टू का मॉलिक्यूल। मैंने आइडियली मॉलिक्यूल बनाया है, एग्जैक्ट उस शेप पे नहीं बनाया जो मॉलिक्यूल की होनी चाहिए, क्योंकि बुक में ये जेनेरिक डिस्कशन हुई हुई है। सो, मेरा ख्याल है कि हम भी थोड़ी जेनेरिक कर लें, देन डिटेल्स में थोड़ी सी जाएंगे तो ज़रूर। अब होता क्या है, ये पॉजिटिव एंड इन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा, रिपेल करेगा। उसका बड़ा आसान तरीका है, चेक करें सेम चार्जेस हैं ऑपोजिट। आप कहेंगे सर ऑपोजिट चार्जेस हैं, तो ऑपोजिट चार्जेस, ये जो हमारे पास डाइपोल का मॉलिक्यूल है जिसका एक एंड पॉजिटिव है और एक एंड नेगेटिव है, वो मौजूद इलेक्ट्रॉन्स को दूसरे मॉलिक्यूल के अंदर जो नॉन पोलर है, ये कौन सा मॉलिक्यूल है, नॉन पोलर, नॉन डाइपोल, ये कौन सा है, पोलर या डाइपोल मॉलिक्यूल। इसको क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, जिससे इलेक्ट्रॉन एक तरफ ज्यादा खींचे चले जाएंगे। तो अब ये क्या शेप बन गई, आप कहेंगे सर ये तो ऐसे लग रहा है जिस तरह इसमें एक एंड एज पे एंड पे नेगेटिव चार्ज डेवलप हो रहा है, दूसरे एज पे या एंड पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो रहा है। तो ये क्या बन कन्वर्ट होना चाह रहा है, ये कन्वर्ट हो रहा है एक डाइपोल के अंदर। कब? जब दूसरे डाइपोल ने अट्रैक्शन या रिपल्शन की। जब ऐसा होगा तो एक डाइपोल अपने इन्फ्लुएंस की वजह से, यानी कि एक डाइपोल का पॉजिटिव एंड उसके मूविंग इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच के दूसरे मॉलिक्यूल को भी किस में कन्वर्ट कर रहा है, डाइपोल में। सो, ये तो हो गया हमारा इंड्यूस्ड डाइपोल, क्योंकि इसमें हमने डाइपोल को इंट्रोड्यूस कराया, उसको आमादा किया इस बात पे कि भाई बना लो डाइपोल। और ये कौन सा है, ऑलरेडी डाइपोल। अब इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो जाएगी। क्यों? Because the positive end of one dipole is attracting the negative end of other induced dipole. So this force of attraction will be called Debye forces. And Debye forces are what? They are actually dipole induced dipole forces. So यहाँ लिखते हैं हम dipole induced dipole forces are Debye forces. Scientist का नाम है They exist between a polar and non-polar molecule. अच्छा, ये तो बात होगी ना इसकी जनरल। अब इसकी डेफिनेशन को प्रॉपरली एक्सप्लेन करते हैं। These forces of attraction are between one end of a dipole and opposite, oppositely charged end of induced dipole. अब आप इसको इस पे देखें, these forces are, these forces of attraction are between one end of dipole and opposite end of induced dipole. देखिए ये पॉजिटिव है, उसका ऑपोजिट एंड क्या होगा, नेगेटिव। तो ऑपोजिटली चार्ज एंड जो होते हैं इनमें जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती हैं, the forces of attraction between oppositely charged ends of dipole and induced dipole are called dipole induced dipole forces और डिबाई फोर्सेस। इसकी एग्जांपल है वाटर में ऑक्सीजन का डिसॉल्व होना। हाँ, we know that the oxygen dissolve in a very low quantity in water, 4 to 8 part per million, that, that's too low, but somehow dissolve तो होती है ना। ऑक्सीजन तो नॉन पोलर है, वाटर पोलैरिटी रखता है, हाइड्रोजन पार्शियल पॉजिटिव होता है, ऑक्सीजन पार्शियल नेगेटिव होता है, तो इनको तो डिसॉल्व ही नहीं होना चाहिए था ऑक्सीजन को, but somehow it dissolves. And the reason is the development of a dipole due to the water in oxygen. Oxygen molecule के अंदर वाटर डाइपोल की वजह से इंड्यूस हो जाना डाइपोल का वजह बनती है इनमें अट्रैक्शन की, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की थोड़ी सी अमाउंट डिसॉल्व हो जाती है। ये फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं होती, वीक होती हैं और होती intermolecular force हैं। एंड डेफिनेटली, अ, ये, अ, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन किसी बॉन्ड का मुकाबला नहीं कर सकती। ये स्टूडेंट एक शॉर्ट क्वेश्चन है, डेफिनेशन और इसकी general explanation with example and basic development of induced dipole. Students अब हम पढ़ने जा रहे हैं लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस। ये अनदर टाइप है intermolecular force की।
ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमारे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देती है। वो क्वेश्चन क्या है कि नोबल गैसेस लिक्विफाई हो जाती हैं, इसका मतलब उनमें कोई ना कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो होगी, लेकिन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो डाइपोल्स के दरमियान डेवलप हो सकती है, यानी कि positive end of one molecule can attract the negative end of other molecule. लेकिन अगर मैं नोबल गैसेस की बात करूं उसमें तो डाइपोल बनता ही नहीं है, तो वो कैसे लिक्विफाई हो जाती है under certain conditions? This was the question which was answered by a German physicist Fritz London. उन्हीं के नाम पे ना ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, लंदन डिस्पर्शन फोर्स। वो डिस्पर्शन वगैरह को हम बाद में डिस्कस करते हैं। समहाउ 1930 में उन्होंने ये फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट दिया था, जो कि बताती थी कि हीलियम गैस लिक्विफाई होती है तो उसमें एक certain momentary force of attraction exist करती है, यानी कि non polar molecules non polar molecule को जब अट्रैक्शन डेवलप करते हैं तो वो कौन सी होती है, इसका सवाल का जवाब था। समहाउ अभी हम ऐसा करते हैं, ज़रा एक चीज़ देखते हैं। एच सी एल एक मॉलिक्यूल है, क्लोरीन है पार्शियल नेगेटिव, हाइड्रोजन है पार्शियल पॉजिटिव, ये एक मॉलिक्यूल है। अगर इसके ऑपोजिट में कोई और एच सी एल का मॉलिक्यूल लाऊं तो आसानी से इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो जाएगी, because they have oppositely charge ends, corner या कोने। अच्छा, हीलियम, हीलियम के सेंटर में न्यूक्लियस होता है और ये उसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड होता है, ये सिमेट्रिकल होता है इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड। सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल का वर्ड इस टॉपिक में बुक में लिखा हुआ है, लिहाजा मेरा ख्याल है हम उसको भी थोड़ा सा समझ लें ताकि हमारे लिए फ्रिट्ज लंदन की जो एक्सप्लेनेशन है कि हीलियम क्यों लिक्विफाई हो जाता है या उसमें कौन सी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होती है उसको समझ सकें। देखिए मैं बना रहा हूँ ये एक सर्कल, ये इस सर्कल का सेंटर है। इस सर्कल के सेंटर से अगर मैं नीचे की तरफ एक लाइन लगाऊं, ये बन गया एक्सिस। अब Students, जैसा सर्कल यहां पे है वैसा ही सर्कल यहां पे है, ऐसी शेप सिमेट्रिकल कहलाती है। इक्वल साइड्स है, ठीक है, इक्वल साइड्स है, एक साइड पे भी इस साइड पे भी। अब मैं बना रहा हूं एक नई शेप। अगर मैं इसको यहां से कट करूं तो आप देख रहे हैं कि ये वाली साइड जो है इससे डिफरेंट है, ये कहलाएगी अनसिमेट्रिकल, इसमें सिमेट्री नहीं है, और ये कहलाएगी सिमेट्रिकल, इसमें सिमेट्री है।
इसी तरह मॉलिक्यूल्स होते हैं। अगर मैं हीलियम मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड की बात करूं तो वो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड एक जैसा फैला हुआ है हीलियम एटम के इर्द गिर्द, और अगर HCl की बात करूं तो उसमें क्लोरीन साइड पे मुझे लगेगा इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और हाइड्रोजन साइड पे लगेगा इलेक्ट्रॉन कम है। That is why मुझे ये फील होगा जैसे जो मैं डाइपोल बना रहा हूँ उसका एक एंड पार्शियल नेगेटिव है, एक एंड पार्शियल पॉजिटिव है। उसकी वजह क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स एक साइड पे ज़्यादा चले गए हैं, दूसरे साइड पे कम है। ऐसी शेप अनसिमेट्रिकल होगी और ये जो है हमारे पास सिमेट्रिकल होगी। तो अभी अब अगर हम हीलियम की बात करें तो सिमेट्रिकल है, जितने इलेक्ट्रॉन इस तरफ उतने इस तरफ हैं, या जैसा इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड इस तरफ है वैसा ही दूसरी तरफ है। Left and right are equal, this is symmetrical. इसमें ऐसी क्या वजह होती है कि इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड डिस्टर्ब हो जाता है, यानी कि एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा चले जाते हैं, दूसरी तरफ कम रह जाते हैं। अब ये शेप अनसिमेट्रिकल बन गई है, यहां हम लिख देता हूं symmetrical. Now this was the question कि अगर इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होगी तो हीलियम का molecule must become a non symmetrical, यानी कि उसका एक एज पॉजिटिव होना चाहिए, एक एज नेगेटिव होना चाहिए। हीलियम के एटम की बात कर रहा हूँ, अगर ये होता है तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की तरफ जा सकता है, अदरवाइज नहीं जा सकता। पहले तो आप जो समझने वाली बात है ना वो याद रखें कि this is symmetrical, this is unsymmetrical. ये एक ही हीलियम है जिसको मैंने अगर उसकी शेप डिस्टर्ब कर दूं, खराब कर दूं, उसके इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड को डिस्टोर्ट कर दूं, उसके इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड को डिस्पर्स कर दूं, तो वो इस शेप से इस शेप में आ जाएगा, यानी कि सिमेट्रिकल से अनसिमेट्रिकल हो जाएगा। अब हमारा क्वेश्चन था वाई हीलियम या कोई भी नोबल गैस लिक्विफाई। फ्रिट्ज लंडन साहब क्या कहते हैं, let's go there, हम उसको देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। ये बस आपने याद रखना, what is the difference. This this has become a kind of dipole and this is non dipole और non polar. So non polar are symmetrical in terms of electronic cloud and this is unsymmetrical. अब Students बात यूं है कि ये है हीलियम का एक एटम या मॉलिक्यूल और ये है हीलियम का दूसरा मॉलिक्यूल या एटम। ये दोनों क्या है, सोचें, सिमेट्रिकल है अनसिमेट्रिकल है। इनका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड सिमेट्रिकल है, नॉन पोलर है। क्या होगा, ये आया भागता हुआ, गैस है ना, ये आया इससे कोलाइड करने लगा। जब कोलाइड करने लगेगा तो क्या होगा, ये इसके करीब आ जाएगा। ये ले, ये आ गया इसके करीब।
जब ये इसके करीब आएगा तो होगा यूं, जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दूसरे हीलियम के, वो इस हीलियम के इलेक्ट्रॉन्स की वजह से रिपेल होंगे। तो क्या आपके ख्याल में वो इस साइड पे ही रहेंगे या दूसरी साइड पे जाने की कोशिश करेंगे? आप कहेंगे सर रिपल्शन हो रही है, लिहाजा इन इलेक्ट्रॉन्स को धक्का पड़ेगा, ये आगे की तरफ जाएंगे, तो ये हो जाएगा थोड़ी सी इस शेप का। अब ये हुआ क्या, ये जो मॉलिक्यूल नंबर वन है, जब ये करीब आया मॉलिक्यूल नंबर टू के, due to some any reason, वैसे रैंडमली मूव कर रहे होते हैं, करीब आना तो कोई मसला ही नहीं है, तो इसके इलेक्ट्रॉन्स ने इस इलेक्ट्रॉन को रिपेल किया, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड ख़राब हो गया, डिस्टोर्ट हो गया, डिस्पर्स हो गया, अनसिमेट्रिकल हो गया। अब क्या होगा, ये आगे वाले मॉलिक्यूल को डिस्टर्ब करेगा। अच्छा, ये जो आया है इसके करीब, ये क्या हमेशा इसके करीब रहेगा? आप कहेंगे नहीं सर गैस है, गैस के मॉलिक्यूल करीब आते हैं दूर जाते हैं, करीब आते हैं दूर जाते हैं, मूवमेंट के लिए करीब आया। So for a moment, for a instant, for a moment, for a instant, what it has become, it has become a dipole, dipole, but this dipole should be called instantaneous, एक लम्हे के लिए। आप कहेंगे सर लम्हे के लिए इसलिए बना है क्योंकि ये जैसे इसे टकरा के वापस जाएगा, ये वापस असल शक्ल में आ जाएगा। जब तक ये इसके करीब आया है तो रिपल्शन हुई, तो ये डिस्टर्बेंस हुई और ये शेप आ गई डेड सेट। जब ये वापस चला जाएगा तो ये वापस इस हालत में आ जाएगा। अभी खैर अब ये इस हालत में है, इंस्टेंट पे मौजूद है हम, और ये इस फॉर्म में बना हुआ है। अब इसके आगे अगर कोई और मॉलिक्यूल है, वो डेफिनेटली पहले तो सिमेट्रिकल होगा, लेकिन जैसे ही इसकी विसिनिटी में आया, इसके इलाके में आया, तो इन इलेक्ट्रॉन्स ने इन इलेक्ट्रॉन को क्या किया, रिपेल किया। अब ये क्या बना हुआ है इस टाइम, डाइपोल। तो ये डाइपोल इस हीलियम के थर्ड मॉलिक्यूल या एटम को क्या करेगा, डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा। डिस्टर्बेंस कैसे क्रिएट करेगा, ये इलेक्ट्रॉन अब इसको रिपेल करेंगे, तो इसकी शेप कैसी बन जाएगी, इसकी शेप भी ऐसी बन जाएगी। आप कहेंगे सर हुआ यूं है कि इसके वजह से ये बना इंस्टेंटेनियस डाइपोल, और इस डाइपोल ने अपने से नेक्स्ट मॉलिक्यूल को बना दिया, ये कहलाता है इंड्यूस्ड डाइपोल। क्यों इंड्यूस्ड डाइपोल उसे कहते हैं जो खुद डाइपोल तब बनता है जब उसे कोई डाइपोल बनाना चाहता है। मतलब इस मॉलिक्यूल को डाइपोल में कन्वर्ट किसने किया, एक इंस्टेंटेनियस डाइपोल ने, तो इसे इंड्यूस्ड डाइपोल कहूंगा। क्यों इंड्यूस्ड डाइपोल की डेफिनेशन ये थी कि ये वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल होता है जो किसी डाइपोल की वजह से बनता है, खुद डाइपोल बनता है कब, किसी डाइपोल की वजह से। ये वाला जो डाइपोल है ना, ये है इंस्टेंटेनियस डाइपोल। अब होगा यूं कि ये आपस में क्या करेंगे, ये आपस में for a moment attraction develop करेंगे। अब आपके ख्याल में क्या ये अगले मॉलिक्यूल को नहीं डिस्टर्ब करेगा? इसके आगे अगर कोई मॉलिक्यूल होता तो ये इंड्यूस्ड डाइपोल उसे भी डाइपोल बना देता। तो अल्टीमेटली ये एक लम्हे के लिए इसने इसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट की, इसने इसमें क्रिएट की, इसने अगले में क्रिएट की, उसने अगले में क्रिएट की, उसने अगले में क्रिएट की। तो एक लम्हे के लिए लहर चली, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की खत्म हो गई, फिर चली, फिर खत्म हो गई, फिर चली, फिर खत्म हो गई। अब मैं इसको आपको सिंपलेस्ट वे में समझाता हूँ, मुझे उम्मीद है ये आपको इधर से समझ आ जाएगी। देखें, ये है हीलियम और ये है दूसरा हीलियम का एटम और ये है तीसरा हीलियम का एटम। ये तीनों सिमेट्रिकल हैं। हुआ क्या? हुआ ये कि ये आया इसके करीब और इसके करीब से होके गुजरा, तो इसके इलेक्ट्रॉन्स ने इसके इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल किया, उससे एक मसला हुआ, इसमें इसमें एक मसला हुआ, इसकी शेप चेंज हो गई इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड की और इसमें डाइपोल बन गया। अब मैं डाइपोल की जब शेप बनाता हूँ ना, तो मैं उसकी शेप ओवल सी बनाता हूँ। ओवल शेप का मतलब ये है कि इसका एक एज पर नेगेटिव चार्जेस ज़्यादा रखता है और एक एज में नेगेटिव चार्जेस कम है, पॉजिटिव चार्जेस ज़्यादा है। इट्स अ काइंड ऑफ, आप अगर गुब्बारे को एक तरफ से दबाएं तो वो दूसरी तरफ से फैल जाएगा। दैट हैपन्स एक्चुअली हियर. आपने इसको यहाँ से पिंच किया, ये दूसरी तरफ से फैल गया, ये शेप बन गई। अब ये बन गया एक लम्हे के लिए, यानी कि ये जो मॉलिक्यूल नंबर वन था, जब ये टू के पास एक लम्हे के लिए गुजरा तो उसने उस लम्हे के लिए जब वो गुजरा इंस्टेंटेनियस डाइपोल बना दिया। अब ये इंस्टेंटेनियस डाइपोल जो है ना, वो नेक्स्ट इसके अंदर थ्री के अंदर डाइपोल इंट्रोड्यूस करवा देगा, तो इसे कहेंगे इंड्यूस्ड डाइपोल। इसे इसे कुछ और नाम क्यों नहीं दे रहे? क्योंकि ये एक ऑलरेडी मेड डाइपोल से बना है, चाहे लम्हे के लिए बना है। जैसे ये दोनों बनेंगे इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होगी, उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम कहेंगे लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस। इसका मतलब इनमें एक खास मिली नैनो, उससे भी कम सेकंड के लिए, एक लम्हे के लिए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होती है, टूट जाती है, डेवलप होती है, टूट जाती है। परमानेंट नहीं डेवलप हो पा रही, मूवमेंट के लिए डेवलप हो पा रही है। परमानेंट करने के लिए फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को क्या है, ये एक लम्हे के लिए टकरा कोलाइड करने के लिए आता है, निकल जाता है रिपल्शन या अट्रैक्शन की वजह से या जिस भी वजह से ये मूव करता हुआ इसके करीब से गुजरता है, इसमें डिस्टोर्शन क्रिएट करता है, डिस्पर्शन क्रिएट करता है, खराबी क्रिएट करता है, चला जाता है। अगर मैं टेम्परेचर कम कर दूं, प्रेशर ज़्यादा कर दूं, तो ये एक दूसरे के करीब आ जाएंगे।
उसकी वजह से इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड परमानेंटली इसको डिस्टर्ब करना शुरू कर देगा। इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड प्रेशर बढ़ाने, टेम्परेचर कम करने से ये इसके करीब आ जाएगा फॉर अ परमानेंट, जब तक ये मैंने कंडीशन मेंटेन की है उसके बाद फिर दूर चला जाएगा। जब तक मैंने टेम्परेचर माइनस वन फिफ्टी से भी नीचे कर दिया और प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया तो इन that way ये इसके करीब आ गया। अब ये दूर नहीं जा पाएंगे, एनर्जी नहीं है, टेम्परेचर कम किया हुआ है मैंने, ये इसके करीब गया, इसमें परमानेंट डिस्टर्बेंस पैदा की, उसे सिमेट्रिकल से अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड में चेंज कर दिया, ये नेक्स्ट को डिस्टर्ब करेगा। अब वो जो मूवमेंट के लिए फोर्स बन रही थी हीलियम में ऑर्डिनरी कंडीशंस में, अब वो टेम्परेरी से परमानेंट की तरफ चलना शुरू हो गई, कंडीशंस मैंने ऐसी दे दी। तो हीलियम लिक्विफाई कब होगी? जब ये मूवमेंट के लिए एक इंस्टेंटेनियस डाइपोल एक इंड्यूस्ड डाइपोल में अट्रैक्शन डेवलप होती है। ये हो रही है अभी मूवमेंट के लिए, किसके दरमियान? इंस्टेंटेनियस डाइपोल और इंड्यूस्ड डाइपोल के दरमियान। ये परमानेंट हो सकती है, प्रेशर ज्यादा कर दें, टेम्परेचर कम कर दें। अगर ये मैं कंटिन्यूअसली मेंटेन किए रखता हूँ तो ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। सो इसका मतलब हीलियम मॉलिक्यूल में एक खास फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती थी, but that exist in a certain moment and it vanishes. जैसे ही बनती है वैसे ही खत्म हो जाती है। क्यों? वो कंडीशंस ही नहीं फेवरेबल थी, लेकिन होती जरूर है। वो कौन सी थी? वो थी लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस। कैसे बनती थी? जब एक मूवमेंट के लिए इंस्टेंटेनियस डाइपोल और induced dipole forces of attraction develop करते थे। किसके दरमियान? नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स के दरमियान। अपेरेंटली ये होती तो पोलर और नॉन पोलर दोनों में है, पोलर मॉलिक्यूल्स और नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स दोनों में लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस होती हैं, बट नॉन पोलर में ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, क्योंकि और कोई एक्सप्लेनेशन जस्टिफाई नहीं कर रही कि ये फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को अगर कोई रखते हैं तो वो किस किस्म की है। ये इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती जितनी डायपोल डायपोल होती है। आप ये ना समझिएगा कि ये London dispersion forces are very much stronger forces of attraction, no, they are very weak forces of attraction. इसको मैं एक दो पॉइंट्स के अंदर रिवाइज कराने की कोशिश करता हूँ। हीलियम लिक्विफाई होती है, इसका मतलब कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो कि हम, ए, जिसकी वजह से हीलियम को लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं। फ्रिट्ज लंदन 1930 में उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को एक्सप्लेन करते हैं। वो कहते हैं कि असल में हीलियम मॉलिक्यूल्स के दरमियान इंस्टेंटेनियस डाइपोल डेवलप होता है due to the influence of any molecule coming near to first second molecule. ये इंस्टेंटेनियस डाइपोल अपने से नेक्स्ट मॉलिक्यूल में इंड्यूस्ड डाइपोल डेवलप करता है और इनमें force of attraction for a moment develop हो जाती है। ये जितनी तेज़ी से डेवलप होती है उतनी तेज़ी से ख़त्म भी हो जाती है। लेकिन जब हम हीलियम को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं तो हम ऐसी कंडीशंस अप्लाई करते हैं या मोमेंट वाली force of attraction permanently develop हो जाए।
ये मूवमेंट वाली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन असल में लंदन डिस्पर्शन फोर्स है और ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है इंस्टेंटेनियस डाइपोल यानी कि इस मॉलिक्यूल की इंड्यूस्ड डाइपोल यानी कि इस मॉलिक्यूल के साथ। ये कब डेवलप हुई है? जब एक मॉलिक्यूल एक इंस्टेंट के लिए मॉलिक्यूल के करीब आया, उसमें डिस्पर्शन क्रिएट की, डिस्पर्शन से इंस्टेंटेनियस डाइपोल बना, उस इंस्टेंटेनियस डाइपोल ने एक इंड्यूस्ड डाइपोल तीसरे मॉलिक्यूल में बनाया और उन्होंने आपस में एक मूवमेंट के लिए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप कर ली, जिसे हम कहते हैं London dispersion force and it is very weak force. It exist in all kind of polar non-polar molecule but more significant in non-polar molecules. Student, dipole induced dipole forces एक शॉर्ट क्वेश्चन है, लेकिन लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस एक लॉन्ग क्वेश्चन है। Definition, explanation, diagrams and the difference between instantaneous dipole, induced dipole, the uh, significance of uh, these forces in polar and non-polar, ये आपने प्रॉपरली डिस्कस करना है, इसकी डायग्राम प्रॉपरली बनानी है, डिस्पर्शन के बारे में बताना है। आई होप ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।